तो हेल विडियों कैसे हैं आप सब लोग माई सेल तुशार एंड इस वीडियो में बात करेंगे आपके स्टेजिस ओफ लेबर के बारे हैं लॉंग बैक हमने एक इस टॉपिक में वीडियो बनाए थी जिसमें आपका काफी अच्छा रिस्मांस मिला था तो उसी में थोड़ा अपके क्लिव बहुत पहले बनाए थी तो अब जाके एक रिफ्रेश वीडियो है यह थोड़ा इसमें चेंजेस हैं थोड़े हलके फिलके जोसमें मिस्टेक सी वह मैंने इसमें करेक्ट कर रखी है और थोड़ा प्रेशिंटेशन में थोड़ा दिफ्रेंट कर रहा है तो आप इससे भी पसंद करेंगे और कोई डाउट हो फिर भी आप नीचे कमेंट सेक्षिन में जरूर से लिख सकते हैं तो वीडियो को स्टार् या तो आपके जो लेबर की स्टेज़े इस पहला लांगेस्ट स्टेज ओका इसमें आपकी जो सर्विक्स होगी ठीक ये बोडी एड साथ दिलेट ऐड़ा सेंटीमेटर तो दिलेशन होगी आट पड़ तक जहाँ पे 10 सेंटिमेटर जहां पर अगिसेंट येशन होगी आइ क्लियर एंड वहां पर आपका effacement of the cervix भी हो जाता है एक तो डाइलेड भी हो रही है एंड साथ में इसमें थिनिंग भी हो जा रही है तो 100% उसका आपको एफेस्टेंड है जाएगा सर्विक्स का एंड जो फर्स्टेज है इसके तीन फेज़े जो एक करके इस फेज़ेस को देख लेते हैं ठीक है एंड यह डाइग्राम भी है यहां पर तो पहले फेज पढ़ लेते हैं तो इसमें तीन फेज़ेस है आपके लेटेंट फेज एक्टिफ फेज और ट्रांजिश तो इसमें भी क्या होता एंड गि अचाना की 10ills सीमिट्र रयाइट हो जाता है कुछ इसमें फेज़ेस होता है तो जो पहला फेज से इसमें तो क्या होंता है इसम हर आपको सिकते हैं के हर 5 से लेकर 30 मिनिटेंपरागों के बीच में एक क Lords दिखाएगा जो कि लास्ट कर ता ह 30 to 45 seconds, ठीक है, 30 या 45 seconds तक वो contraction होगा, उसके बाद रुख जाएगा, फिर 5 minutes या 30 minutes के बाद वापस से start होगा, clear, and अगर duration की बात करें कि, ये कब होता है, actually, तो आपकी जो primary gravida होता है, ठीक है, primary gravida में 14 to 20 hours तक चल सकता है, ये phase, कौन सा, आपका latent phase, and जो आपकी multigravida है, इसमें 4 to 8 hours तक लग जाता है, ठीक है, तो ये अपका है, primary gravida, this is first time, तो उसमें क्या है, आपका 14 to 20 hours लग जाता है, लगबल, and multigravida में आपके 4 to 8 hours लगता है, next आपका आता है, एक तो latent हो गया, latent के बाद क्या है, आपका active phase, जो active phase है, इसमें क्या होता है, कि आपकी जो cervix है, पहले क कि last करेगा 45 से 60 seconds तक, clear, तो आप देख सकते हैं, कैसे changes हो रहा है, आपके contractions का interval कम होते जा रहा है, interval मतलब हर 3 से 5 minutes में आप contractions आएंगे, पहले क्या हो रहा था, कि 5 से 30 minutes तक के बीच में contractions आ सकते थे, clear, अब उसमें क्या है, कि आपके duration की बात करें, तो duration में क्या हो सकते है primary gravida में 4 to 6 hours तक चलेगा ये phase, and multi gravida में 2 hours तक चलता है लगबग phase, and इसी में जो final phase है, transition phase, जिसके बाद आपका stage 2 स्टार्ट हो जाएगा, उसमें क्या होता है, आपके transition phase में, जो आपके cervix है, it dilates, ठीके dilates, कितनी हो जाती है, total आपकी 8 से लेके, जो maximum dilation है, that is 10 cm, तो वहा त duration है, इसका मतलब, duration मतलब, intervals है, तो 2 to 3 minutes में, आपके हर 2 to 3 minutes में contractions होंगे, जो कि intense होंगे, and they will last for 60 to 90 seconds, clear, तो यहाँ पर देख सकते है, उसका time interval है, वो काम हो रहा है, लेकिन जो उसका duration है, contraction का, वो बढ़ रहा है, and टोटल duration, जो इस phase का duration है, that is about 30 minutes, तो लेके 2 hours, दोनों के लिए, primary and multi-gravity अके लिए, तो इसका अगर हम लोग इसकी थोड़ा डाग्राम देखें, तो यहाँ पर latent और active phase हम ने बनाए, stage 1 में, active phase में अब देख सकते है, यहाँ पर हलका dilation अभी start होगा अभी, ठीक है, and यह तो देख सकते हैं, uterus है, यह cervix है, this is the cervix, जिसमें dilation, and dilate होना start हो गई है, ठीक है, and just इसके बाद आपका transition phase आता है, and उसके बाद आपका stage 2 start हो जाता है, तो अब हमने transition phase सक देख लिया, अब stage 2 की दरफ बढ़ते हैं, देखो, stage 2 है, it starts when cervix fully dilates and effaced, मतलब आपके क्या होता है, इसमें जो cervix है, जो हमने बोला था, आपके, देखो, हमने यहाँ पर पहले ही पढ़ा था, stage 1 में, जो end होता है, क्यासे होता है, end आपके dilate हो जाता है, एक तो 10 cm और effaced भी उसका 100% हो जाता है, तो वहीं से आपका stage 2 start हो जाता है, simple सी बात है, it ends with delivery of the baby, ठीक है, यहाँ पर end stage 2 का कहां पर हो रहा है, जैसे ही baby deliver हो जाएगा, अब इसमें जो contractions हैं, वैसे इसमें क्या होते हैं, आपके 2 से लेके 3 minutes तक चलते हैं, for 60 to 90 seconds, ठीक है, 2 to 3 minutes for 60 to 90 seconds, and यह contractions कैसा है, same है, एक्दम transition phase जासा, and अगर duration की बात करें, तो प्राइमी क्रैविडा में यह 2 to 3 hours तक चलता है, यह phase, यह stage, और जो multi क्रैविडा है, इसमें, around 30 minutes तक चलता है, तो आपका यह हो गया, second stage, ठीक है, इसमें भी 2 phases होते हैं, एक होता है, आपका, आपका propulsive phase, और दुसरा होता है, expulsive phase, propulsive में क्या होता है, आपका period of full dilation, until head reaches pelvic floor, ठीक है, full dilation तो हो गया, cervix का, साथी साथ, आपका जो fetus का head है, ठीक है, बेबी का head है, वो आपक pelvic floor में touch करना start हो जाता है, तो उसको हम क्या बोलते है, propulsive phase, and अगर बात करें, expulsive phase में, तो इसमें कहते है, the time, mother has irresistible desire to bear down and push until the baby is delivered, ठीक है, यह एकदम last, उसका stage है, मतब, period है, किसका stage 2 का, जब, जो mother है, ठीक हो fully bear down करती है, ठीक है, मतब, बिलकुल भी, जिससे बोल सकते है कि बिलकुल रहनी सकती है, and push करके, पूरा जो लगा के, बीबी को जैसे ही deliver कर देगी, यह आपका expressive phase complete हो जाएगा, clear, इसका diagram देख लेते है, तो this is how it looks, stage 2, and यहापे आपके crowning of the head भी start हो जाता है, and यह mechanism of labor jump पढ़ेंगे, ठीक है, हमारी नेक्स वीडियो होगी, most awaited video है, का पढ़ेंगे crowning of the head के बारे में, तो यह है अपका stage 2, and it completes, stage 2 complete कहाँ पर होगा, with the expulsion of the baby, stage 2 में baby निकल गया भार, बात करें अपके stage 3 की, तो इसका start कहा सा होगा, जहापे stage 2 खतम होगा, तो simple क्या है, it starts with full delivery of the baby, clear, and it ends with delivery of the placenta, stage 2 में तो baby निकल गया, and stage 3 खतम कहाँ पर होता इसका duration about 15 minutes होता है, जैसे baby निकला, उसके 15 से 20 minutes से में आपका placenta भी भार आ जाता है, and इसमें जो shape of the uterus है, क्योंकि अब baby निकल गया, placenta निकल गया, तो इसमें क्या होता है, shape of the uterus, it becomes globular, कहां से, oval से, तो oval से, इसका shape change होके, globular बन जाता है, clear, so this is the stage 3, and बात करें stage 4 की, so actually this this is observation, इसमें कुछ होता नहीं है, वैस आपको इसमें observation करना है, मदर में, कि उसका mother का BP नहीं बढ़ रहा है, ठीक है, blood pressure कैसा है, उसका heart rate कैसा है, all that, जो भी stuff है, हम उसमें checking करते है, जो भी vital से है, mother के, सब कुछ इसमें check करते है, तो हम इसको 1-3 hours after delivery of the placenta, हम मदर को check करते है monitor करते है baby को, and साथ है mother को भी पुरा इसको देखते है, vital को, तो यह तो होगा stage 4, and stage 3 का यह है, मैंने diagram बना रखाया, आप exam यह भी same, ऐसा बना सकते है, ठीक है, जिसमें हमने प्लासेंटर दिखा रखा है, and यह से प्लासेंटर भाहर निकल जाएगा, तो आपका stage 3 खतम हो ज आ चुके है, तो आप जव से उसे check out कर सकते है, तो मैं दिखा देता हूँ, अगर वह उसी book में है, तो, yes, तो यह हमने पढ़ा था, events in the first stage of labor, तो हमने तो यहाँ पर ब्रीफली पढ़ा, कि stage 1 में क्या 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 है, stage 2 में क्या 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 है, duration, क्या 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 क पढ़ा था, तो आपने इस सब चेक आउट नहीं कहा है, तो जरूर से कर लेना, इसका लिंक में आपको निचे description में दे दूँगा, आई को playlist में जाएगी आपकी ops की, तो वहाँ से आप जरूर से चेक आउट कर सकते हैं, तो आप जरूर से उसे भी देख सकते हैं, तो उसक करेंते हैं करके जरूर से करा झाझ जरूर से कर जरूर irony को जर दोसोजिए भी कर दो में दोसी खाटे कर ले खाटे हैं, तो आपके जरूराि 그거ael को कर सकते हैं?